पंजाब में अब तक व्यूकर माइकॉसस यानि की ब्लाक फंगस के 158 से ज़्यादा मरीज सामने आ चुके हैं इन में से 32 मरीज ऐसे हैं जिने क्रोना का संक्रमण नहीं हुआ था इस बास से आम लोगों की चिंदा बढ़ गई है क्योंकि अब तब तक तो यही माना जा रहा था कि जिन लोगों को क्रोना हुआ था उन्हें इलाज के दौरान इस्टरॉइड दिया गया था जिस वजह से उन में ब्लाक फंगस का संक्रमण फैला था डॉक्टरों का कहना है कि ये 32 मरीज ऐसे हैं जिन में दूसरी बीमारियों के इलाज के दौरान इस्टरॉइड दिया गया था इसलिए ऐसा नहीं कि क्रोना से ठीक होने वालों में ही ब्लाक फंगस का संक्रमण बढ़ने का खत्रा है ब्लाक फंगस के लिए पंजाब में नोडल अधिकारी बनाए गए डॉक्टर गगन दीव सिंग कहते हैं कि जिस भी व्यक्ति की इमिनिटी कमजोर है उसमें बीमारी होने का खत्रा है वो बताते हैं कि ब्लाक फंगस चूने से नहीं फैलता और अगर समय पर इसकी पहचान कर ली जाए तो इसके लाज संभाव है कोई भी व्यक्ति जिसे किसी बीमारी के लाज के दौरान ज्यादा इस्टिरॉइट दिया गया है वो ब्लाक फंगस का शिकार बन सकता है पंजाब में कोविड एक्सपर्ट टीम को हेट कर रहे डौक्टर के के तलवार कहते हैं कि कुरूना के इलाज में ज्यादा इस्टिरॉइट का इस्तिमाल होने से परिशानी हो रही है डौक्टरों को दूसरा विकल्ब इस्तिमाल करने को कहा गया है पंजाब में 19 मैं को एपिडेमिक डिसीज एक्ट के तहट म्यूकर माइकॉसिज यानि की ब्लाक फंगस को महामारी गोशित कर दिया गया था क्रोना वाक्सीन और लागडाउं से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें